स्वागत है आपका कर्म Ayurveda के YouTube चैनल पर। इस चैनल पर आप किडनी से जुड़ी हर तरह की जानकारी आसानी से पा सकते हैं और आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप आयुर्वेद के जरिए एक स्वस्थ जीवन की शुरुआत कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सारी जानकारी आसानी से पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। क्या आप जानते हैं कि आखिर क्यों आयुर्वेद को साइंस ऑफ लिविंग कहा जाता है? क्यों भारतीय इतिहास में आयुर्वेद को मानवीय विज्ञान का ओरिजिन कहा गया है? हर कोई मनुष्य स्वस्थ रहना चाहता है, क्योंकि स्वस्थ मनुष्य ही सफलता प्राप्त कर सकता है। अस्वस्थ शरीर या अस्वस्थ मस्तिष्क दोनों ही आपके जीवन की सबसे बड़ी बाधा बन सकते हैं। ऐसे में कैसे रखा जाए किडनी को स्वस्थ, ये एक बड़ा अहम सवाल है। हम स्वस्थ रहने की कामना तो करते हैं, लेकिन इसके लिए सही प्रयत्न नहीं करते। वैसे जो लोग इसके लिए थोड़ी भागदौड़ करते हैं, उनके भी तरीके अलग होते हैं। कोई योग का सहारा लेता है तो कोई दवाइयों का, कोई घरेलू उपचार का तो कोई उपचार के पश्चिमी तरीकों का। सभी का लक्ष्य होता है कि वो ऐसी स्थिति बना पाएं जिसमें वो शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार के रोगों से मुक्त रहें। आयुर्वेद सालों से कुछ विशेष तरीकों को अपनाता आया है, जिसे अपनाकर आप एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं और रख सकते हैं अपनी किडनी को बिल्कुल fit. Ayurveda science of living, यदि इसे जीवन में उतार लिया जाए तो स्वस्थ जीवन सिर्फ एक कामना नहीं बल्कि आपके जीवन का हिस्सा होगा। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ Ayurvedic tips जिन्हें अपनाकर आप रख सकते हैं अपनी किडनी को फिट। कर्मा Ayurveda के YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आयुर्वेद सालों से कुछ विशेष तरीकों को अपनाता आया है, जिसे अपनाकर आप एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं और रख सकते हैं अपनी किडनी को बिल्कुल फिट। जैसा कि हमने आपको बताया, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे एक स्वस्थ जीवन की शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सारी जानकारी आसानी से पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। हम एक एक कर आपको बताएंगे कि आयुर्वेद की किन बातों को जीवन में उतार कर आप एक सफल और स्वस्थ जीवन की ओर अग्रसर हो सकते हैं और अपनी किडनी को निरोगी बना सकते हैं। सबसे पहला है प्राणायाम और योग। एक ऐसी क्रिया जो खुली हवा में की जाती है। प्राणायाम का मतलब है अपने सांस को नियंत्रित करने के साथ ही रेगुलेट करना, जिससे शरीर और मन दोनों स्वस्थ रहते हैं। प्राणायाम एक बहुत आसान क्रिया है। प्राणायाम की कपालभाति क्रिया बहुत लोकप्रिय है। इस प्राणायाम से चेहरा कांतिमय एवं तेजमय होता है तथा दमा, ब्लड प्रेशर, शुगर, मोटापा, कब्ज, गैस, डिप्रेशन, प्रोस्टेट एवं किडनी संबंधित सभी रोगों से भी आप मुक्त रहते हैं। आजकल हमारी जीवन शैली में शारीरिक सक्रियता बहुत ही कम हो गई है और ये किडनी की समस्या को भी जन्म देती है। आमतौर पर किडनी धीरे-धीरे क्षतिग्रस्त हो जाती है। ऐसे में नियमित शारीरिक सक्रियता बनाए रखने से, योग करने से आपको किडनी की बीमारी रोकने में मदद मिलती है।
शारीरिक सक्रियता और स्वस्थ आहार लेने से किडनी की बीमारी के रिस्क को कम किया जा सकता है। अर्धमत्स्येंद्र आसन, नौकासन, सेतु बांध आसन, पश्चिमोत्तासन, भुजंगासन, ये सभी आसन किडनी रोगी के लिए काफी फायदेमंद और असरदार माने जाते हैं। आपको रोजाना लगभग 30 मिनट योग करना चाहिए। ऐसा करने से आपको जरूर ही फायदा होगा। अगर आप किडनी की बीमारी से जूझ रहे हैं तो अपने स्वास्थ्य के अनुसार ही अपने लिए सही योगासनों का चयन करें। बिना एक्सपर्ट की गाइडेंस के कोई नया आसन ट्राई ना करें। इसी तरह से मसाज करने से भी शरीर को बहुत फायदे हैं। इससे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है, त्वचा को कसाव मिलता है, मांसपेशियों की ताकत बढ़ती है। इसी वजह से एक्यूप्रेशर को भी आयुर्वेद में स्थान दिया गया है। शरीर के साथ साथ ही मन पर भी मसाज का अच्छा प्रभाव पड़ता है। मसाज करने से तनाव दूर होता है और हल्कापन महसूस होता है। आयुर्वेद मसाज के लिए तिल का तेल या फिर नारियल के तेल की सलाह देते हैं। मसाज करने के लिए तेल को हल्का गर्म कर लें, फिर घड़ी की सुइयों की दिशा में हल्के हाथ से मसाज करें। ऐसा करने से शरीर के सभी अंग स्वस्थ और चुस्त बने रहते हैं। किडनी को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी है ब्लड प्रेशर यानी ब्लड सर्कुलेशन और शरीर में ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित रखना। हाई ब्लड प्रेशर और डायबिटीज किडनी की बीमारी के दो प्रमुख कारण हैं। किडनी में कई रक्त वाहिकाएं होती हैं। हाई बीपी और डायबिटीज सहित रक्त वाहिकाओं को नुकसान पहुंचाने वाली समस्याएं किडनी को भी नुकसान पहुंचा सकती हैं। यहाँ तक कि हाइपरटेंशन और खून में शुगर का अधिक स्तर किडनी को नुकसान पहुंचा सकता है। तो ऐसे में आप इन दोनों ही चीज़ों पर खास ध्यान दें और अपने खान पान में और अपनी जीवन शैली में ऐसे बदलाव लाएं जिनसे इन दोनों को नियंत्रित रखा जा सके। अगला है मेडिटेशन। मेडिटेशन आयुर्वेद की एक ऐसी प्राचीन विधि है जिसे अब पूरी दुनिया में अपनाया जा रहा है। स्वस्थ जीवन और एकाग्रता बढ़ाने के लिए मेडिटेशन का इस्तेमाल किया जाता है। मेडिटेशन से आपका मन शांत रहता है और आप काफी रिलैक्स महसूस करते हैं। ये खुद पर कंट्रोल करने की शक्ति प्रदान करता है। अगर आप हर वक्त तनाव में रहते हैं तो मेडिटेशन करें, इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। मेडिटेशन में श्वास जागृति के साथ साथ मूविंग मेडिटेशन या योग भी शामिल होता है। मेडिटेशन की वो तकनीक अपनाएं जो आपको अच्छे से समझ आए। जितना आप मेडिटेशन का अभ्यास करेंगे उतना वो आपके लिए आसान हो जाएगा। इससे आपको किसी भी बीमारी से जूझने की शक्ति मिलती है, फिर चाहे वो किडनी की गंभीर बीमारी ही क्यों ना हो। अब बात करते हैं आपकी दिनचर्या की। आयुर्वेद में दिनचर्या और समय दोनों को बहुत महत्व दिया जाता है। आपको समय पर उठना और समय पर सोना चाहिए। भोजन और अन्य सभी कार्य समय पर ही करने चाहिए। स्वस्थ दिनचर्या का मतलब है स्वस्थ जीवन। आपको समय पर सोना है और सही समय पर उठना है, ये आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा होगा।
समय जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आयुर्वेद के हिसाब से तो दिन के हर पहर में कुछ तत्व होते हैं जो शरीर को मिलने जरूरी होते हैं, इसलिए दिन में सही समय पर उठना और रात में समय पर सोना दोनों ही आपके लिए बेहद जरूरी हैं। आजकल हमारी दिनचर्या इतनी प्रभावित है कि हमें ना समय पर सोने की आदत है और ना समय से उठने की। इस वजह से हमारी पूरी दिनचर्या डामाडोल रहती है, ना समय पर खाना होता है और ना ही कोई और कार्य। एक कमजोर दिनचर्या आपके स्वास्थ्य को बिगाड़ती है, आपकी इम्यूनिटी को कम करती है, जिसकी वजह से किडनी का स्वास्थ्य भी प्रभावित होता है। और सबसे अधिक महत्वपूर्ण है आहार। समय पर भोजन लें, हल्का स्वस्थ नाश्ता करें। दोपहर 12 बजे से लेकर 1 बजे के बीच वो समय हमारी पाचन क्षमता काफ़ी सशक्त होती है, तो दोपहर में आप जितना पौष्टिक खाना खाएंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि आप इस समय पर ज़रूरत से ज़्यादा खा लें। इसका मतलब ये है कि आप नाश्ते और रात के खाने में हल्का खाना खाएं और दिन में उनकी तुलना में थोड़ा भारी खाना खाएं। आपका अपने आहार पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। आप अपने भोजन में नमक का सेवन कम करें और अपने भोजन में मौजूद सोडियम के लेवल पर नज़र रखें, क्योंकि ये हाई बीपी की समस्या का कारण बन सकता है और किडनी को नुकसान पहुंचा सकता है। आपको अपने भोजन में सेब, क्रैनबेरी, पपीता और अनानास जैसे फलों को शामिल करना चाहिए। इनका सेवन आपको रोज़ाना करना चाहिए। साथ ही सब्जियों की बात करें तो घिया, तुरई, परवल, हरा कद्दू, ये वो सब्जियां हैं किडनी की बीमारी में जिनका सेवन आपको फायदा पहुंचाएगा। ज्यादा तला भुना खाना या बाहर का खाना बहुत कम खाना चाहिए। और एक अहम बात, ठंडा पानी आपकी पाचन क्रियाओं पर असर डालता है, इसकी बजाय गुनगुना या सादा पानी पिए। तो ये है कुछ कदम आयुर्वेदिक जीवन की ओर, यानी स्वस्थ जीवन की ओर, जो किडनी की बीमारी को आपसे दूर रखने में आपकी मदद करते हैं। ये सभी टिप्स किडनी रोगी के लिए तो फायदेमंद है ही, जो लोग किडनी प्रॉब्लम से ग्रस्त नहीं हैं उनके लिए भी ये फायदेमंद है। आप चाहें तो हमारे एक्सपर्ट्स के साथ अपने लिए अपने स्वास्थ्य के अनुसार एक आहार शैली तैयार कर सकते हैं और अपने योगासनों की सूची बना सकते हैं। आयुर्वेदिक औषधियाँ जो पूरी तरह से प्राकृतिक जड़ी बूटियों से बनी हैं, इनमें क्षमता है कि ये खराब हो चुकी किडनी को भी फिर से दमदार बना सके। एलोपैथिक दवाइयों की तरह इनके सेवन से आपके शरीर पर किसी तरह का कोई बुरा असर नहीं पड़ता है। तो अगर आप या आपका कोई परिजन किडनी की समस्या से पीड़ित है तो कर्मा Ayurveda में संपर्क करें और पाएं किडनी से जुड़ी हर समस्या का हल। कर्मा Ayurveda का पता और हेल्पलाइन नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। किसी भी जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट्स की राय ले सकते हैं। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल या सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। ऐसी ही ज़रूरी जानकारी से भरपूर वीडियो लेकर हम जल्दी फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें और खुश रहें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।
तो आज हमने चर्चा की कि कैसे आप आयुर्वेद के जरिए एक स्वस्थ जीवन की ओर अग्रसर हो सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप ऐसी और जानकारी चाहते हैं तो आप हमसे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हम फिर हाजिर होंगे एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
हमारा पता है G twenty N D M one, plot number B two three four, opposite N I M S, Netaji Subhash Place, Pitampura, New Delhi one one zero zero three four. हमारे फोन नंबर्स हैं zero nine eight seven one seven one two zero five zero, zero double one four two six four four two seven four. हमारी ईमेल आईडी है doctor at Karma Ayurveda dot com. अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website W W W dot Karma Ayurveda dot com पर लॉग ऑन भी कर सकते हैं।